हेलो फ्रेंड्स, Realme जो है नया सॉफ्टवेयर अपडेट दे रहा है अपने Realme GT Neo 3T models को, जो कि मई 2023 में इम्प्रूवमेंट लेके आया है। अब ये जो firmware है ये रिफाइन करेगा एप्लीकेशन को और ओवरऑल system को। इससे आपका जो हैंडसेट है वो पहले के मुकाबले ज़्यादा रिस्पॉन्सिव हो जाएगा। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, Android और टेलीकॉम न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। तो Realme GT जो है वो एक अल्टीमेट एडिशन था और ये काफ़ी पॉपुलर स्मार्टफोन है। अब इसकी efficiency को मेंटेन करना है तो कंपनी ने इसका मई 2023 improvement जो है रोल आउट करना शुरू कर दिया Realme GT Neo 3T device के लिए। लेटेस्ट सॉफ्टवेयर का जो वर्जन नंबर है वो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ये आप ध्यान से नोट करके रख लीजिए और डाउनलोड करने से पहले एक बार मिला लीजिएगा। अपडेट की जो साइज़ है वो कंट्री टू कंट्री वेरी हो रही है। अब जो नया firmware है ये इंस्टॉल करेगा improvements of system stability, यानी आपकी स्टेबिलिटी जो system की वो पहले के मुकाबले सही हो जाएगी। अच्छा, इसमें एक इशू और था कि जो WhatsApp की कॉल्स थी वो फेल हो जाती थी कनेक्ट होने से पहले, तो ये जो चीज़ सही कर दी गई है। इसी के साथ पावर कंजप्शन डिफेक्ट था उसको सही करा गया है और battery life experience को भी इसमें इंप्रूव करा गया है। डिटेल्स जो है वो आपको नीचे स्क्रीन पे मिल जाएंगे। अच्छा, अब अगर ये अपडेट जो है अभी जो है लिमिटेड यूजर्स को ही दिया जा रहा है, जब तक इसमें ये इंश्योर नहीं हो जाता कि इसमें कोई फर्दर बग नहीं है। ब्रॉडर रोल आउट तो इसका आने वाले दिनों में ही शुरू होगा, तब तक आपको वेट करना होगा या फिर आप मैनुअली चेक कर सकते हैं। मैनुअली चेक करने के जो स्टेप्स हैं वो आपको स्क्रीन पे दिख रहे होंगे, इनको आप फॉलो कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं।